मुंबई की युवा बैटर, मुशीर खान का एक्सिडेंट हो गया है इस एक्सिडेंट में उनकी गर्दन पर गंभी चोट लगी है इस चोट की चलते ही मुशीर लंबे वक्त तक क्रिकेट से दूर रहेंगी इस एक्सिडेंट के बाद वो इरानी कप से भी बाहर हो गए है फालती बलेबास सरफरास खान के छोटे भाई मुशीर एक्सिडेंट के वक्त अपने पिता के साथ प्रावल कर रहे थे इंडिया टुडे के मुशीर यूपी के आजमगर स्थेत अपने गाउ से लखना हुआ रहे थे सूतरों की माने तो इस एक्सिडेंट में उनकी कार चार से पाच बार पल्टी हलाकि दुरहटना के कारण अभी पता नहीं चल पाए है उनने साल के मुशीर अब 6 हफतों से 3 महिनों तक क्रिकेट से दूर रहेंगे हलाकि चोट की गंभीरता के बारे में अभी तक कुछ स्पष्ट नहीं है लेकिन दावा है कि ये चोट काफी गंभीर है मुशीर लगाता डोमिस्टिक क्रिकेट में अच्छा कर रहे थे और इस चोट का उनके करियर पर गंभीर प्रिभाव पड़ेगा हाली में हुई दली प्रॉफी में मुशीर ने इंडिया बी के लिए 181 रन की बहतरी इन पारी खेली थी अलग इसके बाद के मैचेज में वो कुछ खास नहीं कर पाए लेकिन उनकी ये पारी हमेशा के लिए रिकॉर्ड बोक्स में दर्ज हो गई ये दली प्रॉफी में टीनेजर्स द्वारा खेली गई सबसे बड़ी पारियों में से एक है मुशीर भाद ये क्रिकेट के सबसे प्रॉमिसिंग प्लेयर्स में से एक है फर्स्ट क्लास क्रिकेट में उनका 51 से जादा का आवरिज है मंदरा पारियों में मुशीर ने 716 रन बनाए है इसमें 3 शतक और 1 अधिशतक शामिल है फर्स्ट क्लास में मुशीर का टॉप स्कोल 203 रन है मुशीर की चोट पर अभी जट मुँबई क्रिकेट असोसियेशन का कोई कॉमेंट नहीं आया है हलागे इस चोट का मुँबई क्रिकेट पर गहरा प्रभाव पड़ेगा ये बात ते है मुशीर ने सीनियर डेबियू से पहले अंडर 19 वर्ल कप 2024 में भी कमाल किया था उन्होंने इस टूनमेट की साथ पारियों में 360 रन बनाए साथ के आवरे से बातिंग करने वाले मुशीर सबसे ज़ादा रन बनाने में अपने ही देश के उधै सहारन के बाद दूसरे नंबर पर थे इसके साथ ही मुशीर ने बोलिंग में भी कमाल किया था उन्होंने साथ पारियों में साथ विकिट अपने नाम किये थे मुशीर अपने बड़े भाई सरफराज के साथ ही दली प्रॉफी खेल रहे थे खबरों के लिए आप देखते रहे हैं ललन टॉप